नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी लोगों का रेलवे एग्जाम्स वाला में। एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट उन सभी अभ्यर्थियों के लिए, सभी स्टूडेंट्स के लिए जो बेसिकली रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और साथ साथ रेलवे वाले बच्चों के लिए अभी अभी वेबसाइट पर एक नोटिस जारी करके बताया गया है कि आप लोगों को अपना आधार जो है वो वेरिफिकेशन करना कंपलसरी है। आप में से बहुत सारे बच्चों ने अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स को फिल किया होगा। जैसा कि मैं कुछ नाम आपको बताता हूं, फिर मैं आपको नोटिस भी दिखाऊंगा वो कि कौन कौन से नोटिस आपके सामने हैं। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बेसिकली आरआरबी एएलपी के लिए अप्लाई करा होगा, आरआरबी टेक्नीशियन के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया होगा, रेलवे आरपीएफ सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के आप लोगों ने अप्लाई किया होगा, या फिर आरआरबी जेई और पैरामेडिकल जो अभी रनिंग में चल रहे हैं इनके लिए आप लोगों ने अप्लाई किया होगा। फॉर्म को अप्लाई करते टाइम आप लोगों के सामने वेरिफिकेशन आधार का ऑप्शन आता है, लेकिन बहुत सारे बच्चे कई बार उसको इग्नोर कर देते हैं। तो अभी वेबसाइट पर, रेलवे की वेबसाइट पर एक नोटिस के जरिए बताया गया है कि आप लोग अपने वेरिफिकेशन को कंप्लीट करेंगे। और ये नोटिस का मैंने अभी कटिंग आपके सामने लगाई हुई है, लेकिन मैं नोटिस आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूं कि आखिरकार इस नोटिस में क्या कहा गया है। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग अगर इस नोटिस को देखेंगे तो यहाँ पर government of India ministry of railway की रेलवे डिपार्टमेंट से इस नोटिस को जारी किया गया है। और इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है मैं आपको थोड़ा सा इसको हेडलाइन करके आपको बता देता हूं कि क्या क्या चीजें हैं। देखो, एप्लीकेंट और candidates are advised to authenticate their identification through Aadhaar verification, यानी आधार के थ्रू आप लोगों को अपना आइडेंटिफिकेशन करना है while applying for the various centralised employment notice, ठीक है, issued by the RRB. Submitting RRB application through the Aadhaar verification mode will be facilitated smooth entry to examination center and streamline the post exam process for the applicant. कहने का मतलब यह है कि जब आप अपने एग्जाम्स के अंदर अपीयर होंगे, जब आप अपने सेंटर पर जाएंगे, तो वहां पर आपकी जो एंट्री है वो बहुत आराम से हो सके, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी रेलवे के एग्जामिनेशन में अपीयर होते हैं, तो किसी भी तरीके की वहां पर प्रॉब्लम ना क्रिएट हो, इससे अच्छा है कि आप पहले ही अपने आधार को, को आधार जो है उसको वेरीफाई कर लें। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आरआरबी की वेबसाइट पर जाना पड़ेगा और अपना जो लॉगिन आईडी है उस तरीके से आप लोग उसको एंटर करके और वहां पर अपना आधार को वेरीफाई कर सकते हैं। नंबर वगैरह आधार डालना, ओटीपी आपके सामने आएगा और उसके बाद आप वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो क्लियर यहां पर मेंशन किया गया दोस्तों कि अगर आप Aadhaar verification mode will be facilitate to smooth entry to examination centre, यानी कि एग्जामिनेशन सेंटर पे किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आपको ना रहे, इसलिए अपनी आराम से एंट्री के लिए आप लोग जो है इसको कर सकते हैं। सीधी भाषा में अगर हम बात करते हैं। आगे इन्होंने कुछ और भी आप लोगों को इंस्ट्रक्शन दी है।
एप्लीकेंट और candidate who have already submitted their application. अब देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनके दिमाग में ये चल रहा होगा कि सर हमने तो ऑलरेडी अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर दिया है, तो जिन्होंने अपने एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट कर दिया है उनके लिए क्या बोला जा रहा है, for issued by the RRB during the 2024 during using documents other than Aadhaar card. अगर उन्होंने आधार कार्ड के अलावा जैसे ड्राइविंग लाइसेंस डाला है, पासपोर्ट डाला है, पैन डाला है, वोटर आईडी डाला है, can complete Aadhaar verification by log in in their with their user credential www.rrbapply.gov.in। यानी कि अगर आप लोगों ने अपनी जो आप लोगों का आइडेंटिफिकेशन, अगर आप लोगों ने किसी ने ड्राइविंग लाइसेंस डाल दिया हो, पासपोर्ट डाल दिया हो, पैन नंबर डाल दिया हो, वोटर आईडी डाल दी हो, तो आप एक बार दोबारा से वहां पर आधार को जरूर डाल दीजिएगा, जो आप लोगों का बेसिकली इस वेबसाइट पर जाके आपको करना है। This Aadhaar verification is one time exercise, यानी कि एक बार आपको ये करना होगा, and will automatically valid for the present and the future job notification and applications. यानी कि दोस्तों एक बार अगर देखो, अगर आपका सपना है रेलवे डिपार्टमेंट को ज्वाइन करने का, तो एक बार अपना आधार आप लोग यहां पर वेरीफाई कर लीजिए। इन फ्यूचर आप कोई भी एग्जाम्स को फिल करेंगे या किसी भी एग्जाम की नोटिफिकेशन अगर गवर्नमेंट को आपको देनी होगी तो आप लोगों को दोबारा से आधार को वेरीफाई नहीं करना पड़ेगा, ये सिर्फ एक टाइम आपको करना पड़ेगा, वन टाइम एक्सरसाइज आपके पास ये रहने वाली है। इसके बाद यहां पर तीसरा नंबर पॉइंट बताया गया है कि RRB will not save और share Aadhaar detail with any other third party. देखो ऑब्वियस सी बात है कि जो रेलवे डिपार्टमेंट है वो आपकी आधार की जो आइडेंटिफिकेशन है वो किसी थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं करेगी, ऐसा कमिटमेंट जो है वर्डों में लिखा हुआ है। सिर्फ और सिर्फ ये जो है them for any purpose and other than the objective of the respective CN, ठीक है। Candidates are advised to refer only the website, सिर्फ और सिर्फ वेबसाइट पे जाके आप लोगों को आरआरबी की वेबसाइट पे जाकर जो है आप लोगों को ये प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो आप में से जितने भी स्टूडेंट्स बेसिकली रेलवे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं और जिन्होंने अलग अलग तरीके से इन एग्जाम्स को फिल किया है या इन फ्यूचर वो एग्जाम को फिल करने वाले हैं, तो अगर कोई एप्लीकेशन फॉर्म आपने भरा है तो आप लॉग इन करके अपने आधार को वेरीफाई जरूर कर लिए कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों को ये इंफॉर्मेशन पहुंचा दीजिएगा, ठीक है। बाकी आप में से जो भी बच्चा अगर रेलवे एग्जाम्स वाला के साथ अपनी प्रिपरेशन करना चाहता है तो Rajdhani 3.0 railway NTPC के लिए सीबीटी 1 सीबीटी 2 के लिए एक स्पेशल बैच आप लोगों के लिए यहाँ पर आपको मिलेगा, जिसमें कंप्लीट बैच के साथ टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी। और अगर आप रेलवे के एग्जाम्स को इन फ्यूचर सारे एग्जाम्स को टारगेट करना चाहते हैं तो this is my personal advice, अगर आपको लगता है कि आपको किसी स्पेशल क्लासेस की नीड है तो आप रेलवे के महापैक को लेना, जिसमें एक साल तक आपको पुरानी क्लासेस और अपकमिंग जो क्लासेस हैं वो आपको मिलती रहेंगी, टेस्ट सीरीज भी इसमें मिलेगा और ये सारे एग्जाम्स के लिए आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। जैसे लिखा हुआ है RRB NTPC group D RPF constable SI ALP technician and other railway exams के लिए बेस्ट होता है ये, ठीक है। चलिए बाकी ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। ये बार कोड है, इससे आप स्कैन करके चीजों को जो है टाइम पर देख सकते हैं। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच प्यारे दोस्तों। आप लोगों से जरूर करिएगा आधार कार्ड को अपना वेरिफिकेशन जरूर करना, ताकि आप लोग अपने एग्जाम्स के अंदर आराम से एंट्री ले सकें। और गवर्नमेंट ने अगर कुछ नोटिस निकाला तो कुछ सोच समझ के ही निकाला हुआ, आप लोगों के फेवर में ही। All the best, thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, धन्यवाद, थैंक यू।